दोस्तो जैसे कि मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि Vivo India में लेकर के आने वाला है अपनी एक Z-Series जो की compete करेगी नाहीं सिर्फ Redmi Note 7 Pro से बलकि वो compete करेगी Realme 3 Pro से तो दोस्तो यहाँ पे भाई एक official announcement हो चुका है Vivo के थुरू जहाँ पे वो उसने बताया है कि वो लेकर के आने वाला है Vivo Z1 Pro and you know guys इसकी हमें बहुत सारी specifications पता है and even अगर आप उन में से हैं जिनको इसकी specifications पता है तो आप लोग को ये वीडियो और भी जादा देखनी चाहिए क्योंकि दोस्तो यहाँ पे ना ही सिर्फ में इसका specification comparison करूँगा Redmi Note 7 Pro और Realme 3 Pro के साथ में बलकि साथी साथ में हम यहाँ पे Antutu Benchmark Score का भी comparison करेंगी और साथ ही साथ में दोस्तो यहाँ पे इन्होंने एक dedicated PUBG के लिए phone लेकर के आ रहे है जो इसमें बहुत सारे amazing features है जो शायद से आपको सिर्फ specification पढ़ने के बात पता नहीं चला होगा उसको भी हम इस particular वीडियो में हम discuss करेंगे तो फिर चली दोस्तो करते है पना वीडियो स्टार्ट लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो हमारे चैनल को subscribe करके bell icon को hit कलीजिगा तो चली दोस्तो now let's get started दोस्तो सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पर इस screen की बात कर लें तो दोस्तो यहाँ पर Vivo Z1 Pro आता है 6.53 इंच की full HD plus punch hole display के साथ में जो की user को बहुत ही यदा immersive experience देगी और साथी साथ में Redmi Note 7 Pro और Realme 3 Pro आते हैं थोड़ी थी छोटी screen के साथ में जी हैं दोस्तो वो आते है 6.3 इंच की full HD display के साथ में बस दोनों की screen में difference यह है कि Redmi Note 7 Pro आता है water drop notch के साथ में और Realme 3 Pro आता है dew drop notch के साथ में तो अगर हम overall experience की बात कर ले तो यहां पे मुझे लगता है कि Vivo Z1 Pro जादा बहतर experience देगा users को और अगर हम इसके बात body पे आ जाए तो दोस्तो यहां पे Vivo Z1 Pro और Realme 3 Pro दोनों में ही polycarbonate की body देखने को मिल जाएगी with glossy back Just to remind you guys कि यहां पे जो plastic body होती है उसके अंदर scratches ज्यादा लगने के chances होते हैं और वहीं अगर आप देखेंगे Redmi Note 7 Pro में तो भाई उसके अंदर उन्होंने दिया हुआ है glass body with Corning Gorilla Glass 5 protection So in the terms of body I would say that Redmi Note 7 Pro has a better body लेकिन दोस्तों यहां पे जैसे ही आप इसके camera angle की तरफ मोड़ेंगे न तो you will find a very great difference between Vivo Z1 Pro and the rest of the devices यहां पे अगर हम front selfie camera की बात कर ले तो इन्होंने use किया है 32 megapixel का Samsung का ISOCELL GM1 sensor जी हां दोस्तों यह वही sensor है जो कि Samsung के दोआरा launch किया गया था 48 megapixel वाले sensor के साथ और दोस्तों यह भी जो है pixel binning का use करते हैं जैसे कि 48 megapixel वाला sensor यूज करते हैं यह 32 megapixel Samsung sensor is capable of capturing 8 megapixel photos at 1.6 micron pixel sizes की वज़े से low lightning condition में बहुत ही बहतरी न यहां पे selfies की देखने को मिल सकती हैं आपको और साथ ही साथ में दोस्तों अगर आप यहां पे Redmi Note 7 Pro की बात करेंगे न तो यह वो तो सिर्फो से 13 megapixel के camera के साथ में आता है और इसमें भी जादा आपको कुछ देखने को नहीं मिलता है low lightning condition में बहुत ही जादा है struggle करता है मैंने पहले भी Redmi Note 7 Pro और Realme 3 Pro के front selfie camera के बीच में comparison किया हुआ है the video link is in the description box वहां से जाकर आप देख सकते हूं वहां पे clearly winner निकल के आया था Realme 3 Pro जिसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है 25 megapixel वाला front selfie camera और उसके अंदर भी जो pixel binning की वज़े से 1.6 micron का आपको जो है pixel size देखने को मिल जाता है इसके बात दोस्तों अगर हम यहां पे रियर camera की बात पर लेना तो भाई यहां पे आपको देखने को मिलता है Vivo Z1 Pro में 16 megapixel प्लस 8 megapixel प्लस 2 megapixel का triple rear camera जो की काफी ज्यादा बढ़िया है दोस्तों और यहां पे Redmi Note 7 Pro में 48 megapixel और 5 megapixel केवल dual rear camera देखने को मिलता है जिसमें की 48 megapixel primary camera है 5 megapixel वाला जो camera है वो है इनका depth sensing camera और ऐसा ही same camera setup देखने को मिल जाते है Realme 3 Pro में जिसके अंदर उनका primary camera है 16 megapixel का और यहां पे depth sensing camera है 5 megapixel का लेकिन दोस्तों यहां पे Vivo Z1 Pro में थोड़ा सा different देखने को मिलता है क्योंकि दोस्तों यहां पे 16 megapixel का जो इनका camera है वो तो इनका primary camera है लेकि जो 8 megapixel वाला camera है वो है इनका wide angle camera और जो 2 megapixel का camera है वो है इनका depth sensing camera दोस्तों इसके बाद दोस्तों, अगर हम यहाँ पे पर्फॉम्मेंस में आ जाए ना तो यहाँ पे आपको दीखने को मिलने वाला है कुछ बड़ा बड़ा डिफरेंस क्योंकि दोस्तों यहाँ पे वीवो Z1 Pro में इन्होंने फर्स टाइम यूज किया है प्लोडिंग स्पीड है वो मैक्सिमम 800 Mbps तक किया है और जो अप्लोडिंग स्पीड है वो 150 Mbps तक किया है और अगर इसी के हम कंपैरिजन में देखे रेड्मी नोट 7 Pro में तो जिसके अंदर आपको देखने को मिलता है Snapdragon 675 वाला प्रोसेसर वो 11 Nm के फिंफिट अर्किटेक्चर पे बना हुआ है और साथी साथ में उसके अंदर कोटेक्स A76 वाला कोर तो यूज हुआ है लेकिन वो 2.0 GHz पे क्लॉक्ड है और यहां पे जो इनका सेकेंडरी कोर है जो कि नॉर्मली ज्यादा तर यूज में आता है वो है 6 कोर और वो है कोटेक्स A55 वाले कोर जो की सेम कोर्स है जो कि आपके Snapdragon 712 या पिर Snapdragon 710 में यूज हु कोटेक्स A75 वाले कोर देखने को मिल जाते हैं दो जो की क्लॉक्ड है 2.2 GHz और साथ ही साथ में जो 6 कोर है कोटेक्स A55 के जो क्लॉक्ड है 1.7 GHz के और इसके अंदर भी डाउनलोडिंग स्पीड 800 Mbps है और यहां पे अपलोडिंग स्पीड 150 Mbps है तो आपको यह तो पता च आते हैं वो दोनों के दोनों Adreno 616 GPU के साथ में लेकिन जो Snapdragon 675 आता है वो आता है Adreno 612 के साथ में दोस्तों आप में से काफी सारे लोग इसके Antutu Benchmark के स्कोर के भी जानना चाहेंगे तो यहां पे जो इनका Snapdragon 712 वाला प्रोसेसर है वो एवरेजली स्कोर कर पाता है Antutu Benchmark में 1,77,000 तक की और वहीं पे Redmi Note 7 Pro तो 1,79,000 तक की स्कोर कर पाता है और जो यहां पे Realme 3 Pro है वो 1,70,000 तक की स्कोर कर पाता है एक चीज़ आप लोग को यहां पे बताना चाहूंगा कि जो इनका Vivo Z1 Pro है उसके Antutu Benchmark पे आप जाधा मच जाएगा यह मच सोचिएगा कि जो इसक के अंदर भी जितने भी वहां पे प्लेयर थे सब ने Vivo Z1 Pro से ही खेला था साथी साथ में दोस्तों इसमें ना PUBG के लिए काफी सारे फीचर भी दिये हुए है पहली बात तो बतातू कि जैसे कि आपको Realme 3 Pro में आपको गेम स्पेस देखने को मिल जाता है और Redmi Note 7 Pro में गेम अर्गो फीचर दिया हुआ है इसके अंदर आपको जो है 4D जो है वाइबरेशन का सपोर्ट मिल जाता है साथी साथ में 3D साउंड का भी सपोर्ट मिल जाता है और एक बहुते जादे इंटरेस्टिंग बात मुझे पता चलिए कि इसके अंदर आप PUBG खेलते वक्त अपनी व बहुती बिग 5000 mAh की बैटरी और साथी साथ में आपको 18W का फास्ट चार्जर इन दा बॉक्स मिल जाता है और वहीं पर अगर आप यहाँ पर Redmi Note 7 Pro और Realme 3 Pro की बात करेंगे तो Redmi Note 7 Pro के अंदर आपको 4000 mAh की बैटरी मिल जाती है इसके अंदर आपको Quick Charge 4 का सपोर्ट मिल जाता लेकिन आपको In The Box केवल और केवल 10W का चार्जर इन मिलता है और वहीं आप Realme 3 Pro की बात करेंगे तो उसके अंदर एक अच्छी बात यह है कि उसके अदर आपको Quick Charge 3.0 देखने को मिल जाता है जो कि काफी तेजी से फोन को चार्ज कर देता है as compared to other smartphone और इसमें भी आपको 4045 m देखने को मिल जाती है यह सब तो ठीक है लेकिन यह smartphone एक बढ़िया smartphone तब तक नहीं होगा जब तक कि यह बहुत ही बढ़िया प्राइस के साथ में नहीं आता है तो I hope कि जैसे Redmi Note 7 Pro और Realme 3 Pro 14,000 के आसपास में आते है तो अगर यह वाला smartphone भी इसी प्राइस में अगर आता है So this is going to kill the Redmi Note 7 Pro and the Realme 3 Pro for sure. So that was all from the Geeky Monk for this particular video, I hope you like this video, please do share this video amongst your friends. So that was all from the Geeky Monk, thank you.